हेलो फ्रेंड वेल्कम बेक टू माई चैनल आज मैंने दो पुराने ये रिंग को नया लूग दिया है और उसका DIY क्या है ये एक है येलो कलर का रिंग है जिसको मैंने एक पॉम पॉम के साथ इसको नया लूग दिया है और ये येलो सारी के साथ बहुत अच्छा मैच हो रहा है तो आएए देखते हैं कैसे बनाया मैंने ये DIY ये रिंग ये एक पॉम पॉम ये रिंग है तो उसके लिए मुझे पहले बनाना परेगा पॉम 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 बनाने के लिए मैंने येहां पर लिया है लाइट येलो कलर का उन और एक फोक मैंने यहाँ पर उन को 50 ताइम्स फोल किया है फोल करने के बाद मैंने इसका एन पॉइंट कत कर दिया है फोक के मिडल पार्ट से एक मैंने सोटा सा उन का तुकरा लिया है अभी इसको डोनो साइट से मुझे टाइट नॉट लगाना है तो उपर के साइट में फोक के अंदर रहते ही इसको नॉट लगा रही हूँ उसके बाद मैं इसको उन को बाहर निकाल रही हूँ फोक से और ओपजिट साइट में भी ऐसा ही एक टाइट नॉट लगा रही हूँ अभी इसके दोनो साइट को करत करना है केसी से कत करने के बाद अच्छे से पॉम पॉम को ट्रीमिंग भी करना है तो ये एक सुन्दर सा पॉम पॉम रेडी हो जाता है फोक पे पॉम पॉम बनाने का फाइदा यही है कि ये सब एक साइस का बनेगा और मुझे यहाँ पर स्मॉल साइस के पॉम पॉम की जरूरत है आप अपने कपरे के हिसाफ से कोई भी कलर का पॉम पॉम बना सकते हो यहाँ पर मैं इसको येलो सारी के साथ मैच करने वाली हूँ तो मैं यहाँ पर येलो कलर ही यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर मुझे से पॉम पॉम चाहिए उसके लिए मैंने यहाँ पर चार लाइट येलो पॉम पॉम बनाया है और दो मैंने दार्क येलो कलर का पॉम पॉम बनाया है दार के लो पॉमपॉम को मैं मिडिल में रखूंगी दोनों साइड में एक एक लाइट कलर का पॉमपॉम रहेगा यह रिंग में मेरे पास पुराना एक स्टील का रिंग है और यहां पर मैं यह पॉमपॉम लगा रही हूँ तो क्या रशधी में में यह रख। और ये पॉम पॉम लगाने के पाद मेरा दोनो येरिंग रेडी हो गया है और येलो कलर ड्रेस या सारी के साथ ये बहुत अच्छे से मैच होगा और ये बहुत इजली मैंने एक नया येरिंग बना लिया है पुराने येरिंग से तो आपको कैसा लगा ये मेरा रियूज येरिंग आइडिया कमेंट सेक्षन में ज़रूर सेर कीजिए next तो DIY यरिंग है ये white color का यरिंग और मैंने इसको पैना एक western dress के साथ तो आए देखते हैं इसको कैसे बनाया है मैंने next तो यरिंग है उसको भी मैं ये उन से ही बना रही हूँ यहाँ पर मैंने white color का उन लिया है और यहाँ पर भी मैंने dho ring लिया है लेकिन ये drone no ring पहले के ring से 40 size का है मैंने यहाँ पर एक card के उपर white one को 40 times fold किया है और इसको मैंने लंबा ही fold किया है fold करने के बाद इसको मैंने एक size से cut कर दिया है और अभी एक एरिंग लेके इसके उपर एक नॉट लगाना है बहुत इजी सा नॉट आप वीडियो में डेखके इसको बहुत अच्छे से समझ जाओगे मैंने कैसे ये नॉट लगाया नॉट को अच्छे से खीश के टाइट कर लेना है अभी नीचे के उनको इक्वेल साइस में कट कर लेना है उनको कट करने के बाद एक कोम लेके इसको बहुत अच्छे से कोम करना है ऐसे कोम करने से इसका उनका पूरा एक एक धागा निकल आता है और ये देखने में एक बंसी लूप देता है कोम करने के बाद भी नीचे कुछ धागा निकलेंगे तो उसको भी इक्वेल साइस में कट कर लेना है तो ये बहुत सिंपल और एलिगन सा एक येरिंग रेडी हो गया है और ये पुराने येरिंग का एक नया लूप बन गया है तो आपको कैसा लगा ये वाइट कलर का येरिंग आप मेरे साथ जरूर सियर कीजे कमेंट सेक्शन में अगर आपको आज का DIY वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजे अगर आप मेरे सेनल में नए हो तो सेनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक कियर